यह अपि यहां पंदर और जेंगर कि कर दिया बहुत सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब मुखड़ा दिखाने में सरम लगती न बस वैसे इन लोग को लग रही बहुत जादे लग रही चलो देखो इदर साइड में अर्पित्र पाठी वन में भी विसाल सर्मा ताइम पास मत करो बच्चा तुम देखो न निकल लो यहां से जल्दी निकल लो भाई इनको ब्लॉक कर कर रहा हूं पढ़ाने की question screen पर दिया हूं अरे ना लायक तुम उत्तर तो बताओ कम से कम तुम्हें आई नहीं रहा है उत्तर नहीं बता रहा है टाइम पास लग रहा तुम्हें कोई स्क्रीन पर है उत्तर नहीं दिया अभी तक सवाल तो दिख रहा तुमको शुरू से ही सबसे पहला जबाब एके ने बताया है वन का वी यह वी क्या है भई अपकर फच्रीं पर दिख रहा है मैंने इसका आप सभी से आंसर पूछा था बहुत से लोगों ने कोशिच किया बहुत से लोगों ने नहीं कुया इनको भी धन्यवाद और जिनोंने नहीं किया ना उनको और बढ़का धन्देवाद चलो लाइक ट्रेल आज हम लोग पढ़ेंगे क्यूब रूट वो तो मैं कुश्चन वैसे दे दिया था अभी मैं इसको हटा दे रहा हूँ आज हम लोग पढ़ेंगे क्या क्यूब रूट आप सभी घनमूल के बारे में परचीत हो चुके हैं इसके पहले मैंने कई बार पढ़ाया है और उमीद करते हैं कि आपको अच्छे से समझ में भी आया होगा है ना रीती राज जी समझ में आ रहा है ठीक है अच्छी बात है तो मैं तब तक लिख रहा हूँ आप दूसरा सवाल भी देख लो इसमें स्क्रीन पर चलो सिकेंड कभी जबाब देदो फिर इसी में लगे हाथ चलो कोशिस कर लो तो अच्छी बात है बाकी तो मैं अपने टॉपिक पर चली रहा हूँ जो टॉपिक हमें पढ़ाना है आज वह पढ़ाना नहीं था वो तो मैंने पूछ लिया डिफाल्ट में ऐसे ही घान मूल तो घान और यह मूल नहीं पहले संख्या लिखो सिकेंड का जबाब कोई बताएगा बाइद दो कुष्टन इसक्रिन पर दिख रहे हैं तो मैंना मुझे भी दिख रहे हैं क्योंकि मैं भी पढ़ रहा हूँ यह देखो कितना आएगा कुष्टन नमबर सिकेंड का जबाब कितना आएगा बच्चों जल्दी बता दो फटा फट बता दो फटा फट चलो देखो इधर साइड में हाँ तो हम बात कर रहे थे घनमूल आकिर घनमूल होता क्या है आप लोगों ने कभी सोचा है बिल्कुल सोचना भी मत उसका कोई मतलब भी नहीं है जो मतलब की बात है वो देखो इधर साइड में चलो साथियों जैसे यह कुश्चन है जिन तो कल में बताया था बाकी चीजे में कल बताया था एकदम छोटा सा आठ आपको पता है इससे परचित हो आप सभी क्योंकि आप सभी कक्षा आठ में पढ़े भी हो अटमी कलास पढ़े हो ना सभी हां सभी पढ़े हो ना बैया चलो ब कोई मतलब नहीं अब चलो मतलब पर आजाओ मैंने हटा दिया चलो देखो इसका क्या करना हमें गानमूल निकालना है गानमूल कैसे करेंगे देखो इधर साइट में समझो सबसे पहले दिये हुए नंबर का हम फैक्टर करते हैं फैक्टर मींस गुड़न खंड करते हैं और इसे आप सभी बच्पन में पढ़ लियो मैंने सिखाया है गुड़न खंड क्या होता सभी जानते हो देखो तो दो से इसको काटोगे आपको पता है दो चव काट फिर से दो स आया है दो और घैड़ बनाते हैं आप समझे रहे हो की भских connecting बनाते हैं बनाते हैं त्लब कुद दोनों परानी और वह साथ में वह मतलब आप समझे रहो ना अभी तो मानने नियालाई का भी फैसला आया था वह जो वर्ड है ना वह बैद है बैद नहीं है चल सकता है चलो देखो इधर समझो एक पेर बन रहा है इसमें से एक दो बाहर निकल जाएगा इसका अंसर हो जाएगा कितना दो बात समझ में आई ना लेकिन मुसीबत वहां पर बनती है जहां पर यह पेर नहीं बन पाते हैं तिन-तिन के कि समझ रहा हुना सभी प्रतिभा के सरवानी जी बिल्कुल कमेंट आपका आ रहा है चलिए देखिए इधर साइड में हाँ बच्चे चलो कम से कम आप अच्छा तो सोचे देखो इधर साइड में यह हो गया लेकिन अच्छा एक बात बताओ अगर इसका वर्गमूल निकालते तो क्या होता जानते हो जरा एक बार सोच के बताओ अगर इसका हम वर्गमूल करते तो क्या होता एक मिनिट सोचो देखो है तो बहुत बेसिक क्योंकि हमारी कलास यह उनी पापा को पढ़ा रहे हो ना कियोंकि वो कहीं पढ़ने नहीं जा सकते हैं अद्या प होते हैं घर वैटों मेंनत नहीं मुसीबत है एक एक सी से खिर नहीं कर पा हा रहे हो उनको हम पढ़ाते हैं समझ रहे हो थी या tane में जितने भी इस्टुडेंट जुड़ें उनमें अधिकान सब अठारा से अठाइस से लेकर चालिस साल तक वाले उनको पढ़ा रहें चलो देखो यहां पे अब कैसे करोगे यह जरूरी है क्योंकि बहुत से लोगों के कमेंट आते हैं यह तो हो गया अब क्या करोगे हमें क्या करना वघमून देखो दोनों में अंतर है अगर आप ध्यान से देखो तो यह और यह में अंतर हैJean क्यों फॉई वह अंतर क्या है आपको सायद नहीं दिख रहा होगा कोई बताएगा इसमें और इसमें क्या अंतर है जो मैंने लिखा है कोई अंतर दिख रहा है कि आपको कोई अंतर दिख रहा है मैं बता दूं क्योंकि टाइम नहीं ज़्यादा इसमें देखो बच्चा तीन है इसकी चुरकी पर और इसके कुछ नहीं है इसकी चुरकी पर तीन जाया तो अच्छी बात है चलिए देखे इधर साइड में अब समझने की कोशिस करते हैं हम लोग इसमें भी सेम टू सेम वह ऐसे ही करते हैं यह देखो इधर साइड में जैसे तीन बार आया था ऐसे कर लिया इसमें पेर दो दो का बनता है अपना दोनों परानी बस बाकी ती कितना बन रहा है एक जोड़ा बन रहा है न तो जो जोड़ा बन रहा है उसको बाहर निकाल दोगे यह हो गया आजाद हो गया और भाई इनका कोई जोड़ा है नहीं अकेले में चारे थे क्या करेंगे यह वर्गमूल के अंदर में ही रहेंगे इस तरह से यह इसका आंसर हो बाद समझ में आई ना, शंख्या वही है उत्तर अलग-अलग है क्योंकि कार अलग-अलग हो रहा है ये घनमूल है, ये वरगमूल है और ये बहीया दोनों में कामन है ये नारवजी है ये सब के बीचे रहे है बतलब फैक्टर वैसे ही करना है उसमें कोई अंसर नहीं है समझ रहे हुँ ना है एक्टर वैसे ही करना है तीपक चौहान रादे कृष्णा ठीक है बहुत अच्छे बेरे गुड तो एक बार मैं अपनी आवाज सुन लूँ तो यह था घनमूल की सुरुवात यहीं से होती है क्योंकि सबसे छोटी जो संख्या होती है पूर्ड घन वो क्या होती बताओ चलो सभी बताओ सबसे छोटी पूर्ड घन संख्या क्या होगी चलो जल्दी करो फटाफट बताओ सभी वाट इसमालेस्ट परफेक्ट क्यूब नंबर इंगलिस में तो भाई ऐसे बोलेंगे न मुझे भी कुछ कुछ आने लगा है पूनम कुमारी जी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं बहु अच्छा जितना मेंने तुम कमेंट करने में कर रहे हो ना सबसे चोटी पूर्ल घन संख्या मैंने पूछा सबसे चोटी पूर्ल घन संख्या देखो जो चार बता रहे हैं सबसे सही जवाब है और सबसे पहले जो आया वह है एके का और प्रतिभा केसरवानी का भी सही है विसाल सर्मा तुम आ गए फिर चलो ठीक है अब सांती से पढ़ना अच्छी बात है सबसे चोटी जो पूर्ल घन संख्या बचवा वह आठ है जो लोग चार बता रहे हैं वो ध्यान दे अगर तुम चार का घनमूल करोगे ना बच्चा तो इसका घनमूल नहीं होगा करके देखो दसमलों में आएगा फिर थोड़ी कहानी बड़ी हो जाएगी मैं अभी बताऊंगा नहीं इसको ठीक है तो ये सबसे चोटी क्या है ये पूर्ल वर्ग संख्या है आप ये बोल सकते हो हाँ पूर्ल वर्ग संख्या है सबसे चोटी और ये सबसे चोटी क्या है पूर्लवर्ग है ना पूर्लघन है वो सब पार्टी से बाहर है जैसे तीन हो गया दो हो गया एक हो गया और सुनने की तो यहां कोई बाती नहीं है उसकी कोई आउकाती नहीं या रुपने की समझे रहे हो ना तो याद रखना सभी सबसे चोटी पूर्लघन संख्या competition में पूछ लिया जाता है अध्यापक भरती परिक्ष्छा में पूछ लिया जाता है लोग खोपड़ी पकड़ के बढ़ जाते हैं और गलत करके आ जाते हैं सब से चोटी पूर्लघन संख्या आठ सबसे चोटी पूर्लवर्ग संख्या चार समझ गए ना अच्छा एक बात है एक और भी कुश्चन ऐसे आता इसी तरह का कौन सी ऐसी संख्या जो संभी है वहां बहुत रियर केस में यह बनता एकट ही है बाकी और कोई संख्या सी है न है कि जो Canada मैंने कई बार वागे हुए उसी तरह से जैसे की नगरी में कि इसाण सब हुह कि पूजा करते थे और वह प्रभुस्री राम चंदर जी की पूजा किया करते बिल्कुल वैसे ही थे अकेले बस वैसे ही चोटू यादो और भाई चोटू ठीको अच्छा मुझे एक बात बताओ बुरा मत मानना कि आप सच में छोटे हो या पिर आपका नामी छोटा रखा ग चलो देखो इदर अब अगला नंबर 27 क्योंकि हमें एकदम सुरू से सीखना है क्योंकि हमें एकदम जीरो से आपको सिखाना है किसी को अच्छा लगे या बुरा लगी सिखाना तो जीरो से है और आपके जो भी साथी हैं पढ़ने वाले सब को बता दो कि PVR स्टेडी में ब तो पक्का नहीं देख पाओगे जो लाइब में सिर्फ वहीं पढ़ेंगे बड़े चलाक बनते ना बाद में आके डाउनलोड कर लेते चुपके से चोर जाई से हम बेवकूप है आके चिलाते हैं यहां पर चलो देखो लाइब के टाइम पर पढ़ो चलो इसके फैक्टर करे आप जाके पढ़ो फैक्टर क्या है उसके बाद यहां पर आजाओ अब फोड़ा सा लेबल बढ़ेगा ऐसा नहीं कि हमें तीन पांच करेंगे दिन बार अपी बड़े कुश्चन देंगे ना बेटी जाओगे चलो देखो सभीता भाटी ठीक है बहुत अच्छा कर सकते हो इसका स्क्रीन साट लेलो मैं सामने से हट जा रहा हूं उसके बाद आगे बढ़ते हैं तीमा तीवारी बोल नहीं आज बहुत अक्छा दिख रहा है हां बहुत हमारे ऐसे पुराने इस्टूडेंट हैं जो बड़ी मुसीबत में जीए पले हैं जैसे होता नहीं कि पहले दिखता भी नहीं था ऐसा हमारी स्क्रीन रहती थी आज तो बहुत कुछ बदल चुका है हमें लग रहा है अभी उसी में से हैं अच्छा यह बताओ इसमें तीन थी सुनना बढ़ा दिया अब क्या होगा सोच के बताओ क्या होगा इसमें मैंने तीन जीरो बढ़ा दिया आप क्या होगा कोई बताएगा दीपक चौहान जी बताइए रनभी जै सिंग ठोटु भाई आउनिस सिंग पतिभा केसरवानी अभाजे वाले कुश्चन का अंसर दो है सबसे चोटी अभाजे संख्या सम औ समझ में आ रहा है अगा इस अब कॉम सा मैंने बताया दाना वह लाइन स्टाटिंग में बहुत से जीतर बांकी है अभी बहुत से हार बांकी है अभी बहुत से चले थे एक नहीं मंजिल के लिए यह तो एक पन्ना है मेरे साथियों अभी तूस मंजिल की पूरी किताब बांकिये अभी टाइम नहीं आया अभी बहुत टाइम है आने में चलो यहां भी तीन जीरो बढ़ालो इसके गुड़नखंड करो ठीक मैंने सही लिखा था ना तीन नमग सब्ताइस फिर से काटेंगे तीन तरीका नो फिर से काटेंगे क्यों सही है जा रहा है कि गड़बड हो रहा है तीपक चौहान प्रतिभा केसरवानी अकबर अली देखो हाँ इसमें थोड़ा जुगाड बता देते हैं आपको क्योंकि हमारे इंडियम बहुत कुछ जुगाड से होता है बहुत सारे बड़े-बड़े काम जुगाड से हो जाते हैं इस देश में तो इसको सब मत करो जुगाड समझ लो देखो तुम जुगाड समझ लो बच्चा इसको मिटा देते हैं जाने द्वाचकल नेताओं की कुर्सी भी जुगाड पर चल रही है यहां पर बात करेंगे तो हमारे पास हर पराटी के स्टूडेंट है और व अगर इसके साथ में 3-0 बढ़ गया कितना जीरो तो हमें इसमें 3-3 का जोड़ा बनता है जैसे अगर 1000 में है इसका घनमूल करना है तो इसका क्या होता बच्चा 10 होता है क्या होता है दस तो अगर इसका घंणमूल तीन है तो इसका घंणमूल क्या होगा बचवा देखो 27 का तो तीन हो जाएगा और जो तीन ती सुनना है ना उसका एक जोड़ा बनेगा जीरो बढ़ जाएगा इसलिए यहां क्या हो जाएगा 30 जुगार समझ गए ना पिसाल यादो जी गुड इबनिंग बहुत अच्छी टाइम पर आयो समझ में आया बुझाओ जारा भाई भीहारी लोग यूपी वाले दोन लोग के कुछ समझ में हो ता इसना है अब देखो यह हो गया एक और जुगार वाला देखो एक और देखो जुगार वाला क्योंकि ह हर चीज आपको पढ़ना बेसिक तो पढ़ना ही है लेकिन थोड़ा बहुत युगार भी होना चाहिए देखो समझो अगला सभी जबाब देना एक यह है बच्चा जैसे मैंने आठ लिखा था ना भी आठ का घनमूल सभी जानते हो जानते हो ना तो चलो फिर लगे हाथ इस कि वह और जो तीन थी सुनना था ना उससे एक सुनना बाहर आ जाएगा और यह बीस हो जाएगा इसका बोलो सही है कि नहीं सही है कि नहीं भाई देखो अगर मैं सिर्फ पढ़ाऊंगा तो बच्चे रुखते मुझे पता हैं अगर मैं बात चीत किया कमेंट पढ़ा सब भ यह मैं टेकनीक बता रहा हूं जुगाण जिनको याद करवाया था वर्गमूल घनमूल उनके लिए है और जिनको नहीं याद है तुम भी कुछ मेनत करो यार नहीं तो साधी भी आना हो जो जुग चलता है आजकल यह कोई दर जैसे हमारा नहीं हो रहा है इधर देखो अग जाक में बोल रहे थे मुझे करना ही नहीं कितना आएगा चार ना आएगा कि नहीं आएगा न तो अगर हम यह 64 लिखें इसके बगल तीन सुनना बढ़ा दें और बोलें चल बच्चा इसका बताओ तो कितना आएगा देखो सीधी सी बात है इसका तो हो जाएगा चार और यह जो तीन थी सुनना है ना इससे गीरो बढ़ जाएगा इसका हो जाएगा चालिस बोलो सावी को यह जुगाड समझ में आया कि नहीं हाँ शर्यांस पटे लारा समझ में रंजन कुमार अंकित हडि भाई तुम लोग क्लास को लाइक कर नहीं कर रहें बाबु अ कुछ आर्ति वर्ति उतारनी पड़ेगी का इतने भी साथी जूड़े हैं जल्दी से से सेशन को लाइक कर दें तुरंत कर दें करास का ऊपर आप्शन है इस पे पिलिक करके कमेंट को हटा दो इसक्रीन से कमें हो गया सभी बताएं करके जूटना बोलना कि हां मैंने कर दी अनित में देख रहा हूं गंदा कपड़ा बहुत दंदारा मुह में फेक के वारूँगा जान रहो क्या होगा चलो आगे समझ लो क्या होगा बहुत बद्बू इसमें आती है जीव टाइप क्योंकि इसमें न पानी मिस्रीद रहता है जितेंद्र खपड काना में भाई बड़ा खतरनाख है जितेंद्र खपेड मातो क्रियसान आ गया आप चलो अगला देखो एक और छोटा सा 125 है न भाया ये एक सो पचीश का घन मूल क्या होगा अब सबको याद है क्योंकि कल मैं याद करवाया था जो कल वाली खलाउप नहीं देखे वो देखने जाकरके 125 किसका घन है बताओ 125 किसका घन है बनिकल पढ़ाया था शुरू में यह आया था आया था ना कल आया था तो किसको हम ऐसे ब्लिख सकते हैं 12510 ये लो ऐलो एक नया जुगार अगया दिमाक में है थोड़ा कम क्लिए ठाकुति है और परी आयेगा ऐसी और रहुत आप अठाओ है पहले जब मैं आज इसमेने सुना थे खरियाना मतलब ही देखने का ही मतलब देखो इसका क्या आएगा 125 क्या होगा पांच और एक हजार का घनमूल दस होता है इस तरह से बचवा आपका पचास आज है पोलो आया समझ में आया तो छापलो फटा पर देर ना करो भई चोटू यादो अंक बिसकी एबिना यह जाय कार नहीं होती दो कोसिज करने नंगा नहीं मर रही इनकी है नहीं नंकी नहीं उनकी तो चुन पंश का। यह तुम लोगों को याद होगा क्योंकि कल मैंने याद करवाया था पचीस तक का घं लिखवाया था लिखवाया था न सब अश्छह कीमए जो आगे तुम चल लग रहा कोई बहुत बड़ा Со far कर दिया सब साइल claro सबसे पहले नाम मिलेगा बहुत बड़ा वालते को सबसे पहले एक ने बताया बहुत बहुत अच्छे सुबोध कुमार ठीक है चलो अच्छी बात जाने दो जो गया सो जाने दो चलो पाच तक हो गया था 6 चके चाटीस चक्छा कितना हुथा 216 यह 343 यह बता वच्चा 343 किसका घंड है चलो तो की प्टकपक पतक के आपक को पता है ना रात के को पीजीUM लाइब लगार नहीं वह भी आजाते हैं आज याफ रात के एक बज़े दो बज़े चाहे जब लगा तो लाइब वो तयार रहते हैं चलो और उमीद अगर तुम लोगों को कोई परकार कंफ्यूजन है तो संडे को आजाना रात दो बज़े से चलो अलारम लगा देना उड़ जाना इसका क्या होगा इसका साथ और सभी जानते हैं भारति लारी चंदर परकास ठीके चौधरी अनूद कुमार बहुत अच्छे वेरी कुड़ इसका साथ होगा क्योंकि हमने आपको कल रटाया था याद कराया था लिखाया था लिखाया था उनको नहीं पता है वो ये खचाना आधा गंटा तो काटी नहीं फिर चार तो पांचे ने इसलिए याद करके रखो क्योंकि यहां लिए करना गुड़न खंड ऐसे आसान नहीं होता कि फट से आ जायेगा यहां सिकेंडों में काम होता है इतनी बड़ा कमपर्टीशन है एक आटों भी चलाना सणक पे न उसमें भी चार गाली होती है कभी देखे ओक नहीं आट वालों को मौत की गोद में बैठ कर गाड़ी चलाने वाले यह इसका साथ हो गया न की कौन सी मुसीबत इसमें आगई ठीक है इसका क्या हो जाएगा साथ एक हजार कर दस फाइनल में सत्तर आएगा कितना आएगा सत्तर आएगा भाई सबसे पहले भारती लहरी ने बताया बहुत अच्छे बेरी गुड हरी ओम जी राम पर बेस महतो अनूब भाई देखो जितने लोग के कमेंट आ रहें सिर्फ सब्सक्राइट नहीं बोला है नालायक बोल्राइब देखो यार प्यार से बोलते हैं क्योंकि आफी लोग तो हमारे सब कुछ हो आप के लिए सब कुछ मैं कर रहा हूं दिनरात जो भी हो रहा देखो चीजें बदल रहा हूं लगातार है जेटू मुबाइल से देखो पैम्रे तक आ गया डिचल बोर्ड तक आ रहा लेकिन सब चीज़ें आपी के लिए तो हो रही न चलो सभी साथी सेशन को लाइक जरूर करो फटा पट देर ना करो तो यह समझ में आ गया जिस तरह से 343 का घनमूल साथ होता है उसी तरह से आप इसको 343 को अलग कर सकते हो 1000 को अलग कर सकते हो 343 का घनमूल साथ हो जाएगा 1000 कदस हो चाएगा दोनों का गुरा कर लोगे सतर हो जाएगा अगर तुम काटपीट करोगे इसका ना तो बहुत बड़ा हो जाएगा टाइम लगे गा समझ रहे हो यह जुगार के चलो अर्चना रहारा समझ में दको नहीं होती है लेकिन तुम लोग ऐसे करते हो तो बोलना पड़ता है चलो कि पूरा मिठा दू कि अच्छा एक बात बता इमांदारी से सभी बताना अगर देदू तो गलत बात है कि क्योंकि कहते हैं अगर कस्में सच होती तो सबसे पहले खुदा मरता बगवान की कसम खुदा है अगला क्या है है हम इस्टेप बाई इस्टेपी चलेंगे साथ सौनतिस पूछने वाला यह था कि कल मैंने बच्चा तुम लोगों को घानी याद करवाया था अएसे कल याद करवाया था पचीस तक कल लिखवाया था जिसको जिसको याद हो गया वो बोले यस जिन्हों नहीं किया वो बोले नो और जो कुल आये ही नहीं थे इमानदारी से कल नहीं आये थे वो लिखेंगे वो फार आउल मदला वुल्लू चलो बताओ कितना आएगा भई हरसित पांडे प्रतिभा के सरवानी एक के याद हो गया ठीक है बहुत अच्छे बेरी गूड बहुत अच्छे बच्चे बहुत अच्छे शीवा सिंग अंकीत रन भी जये और हे एक बात अवर सुन लो जो जुठाई में यास अच्छे बीजानलो गणना नहीं बोलना कि कितने चलाक बच्चे हैं मैं देखा था इन सब का कमेंट कई यह आज बोल रहे नहीं हमाल है अ कमाल यार मुझे पता है जो जो कल आये थे और आज बोलते नहीं आये थे पहचान रहा हूं एक एक कत्षोबड़ा पहचान रहा हूं चलो देखो इदर आगे समझें क्यों हो गया तो इसका तो नौ होगा जिस तरह से 739 का क्या होगा नौ होगा उसी तरह से आप इधर वाला भी कर सकते हो आरपी बॉआ है तो यह इसा का है लिखते हो खतरनाक नाम तेखो इधर साइड में ठीक है यह नौ का घं है एक साथ सोनथिस किसका है नौ का नौ नवाई क्यासी नमया साथ सोनथिस होता है नाइन जा एड़ी वन को नाइन से मुल्टिपल करोगे सेबन टॉंटिन आएगा तो इसका तु आंसर ना इन हो गया अगर तुम्हें खुदाना खास्ता ऐसे कही मिल गया याद रखना सुनने तीने होना चाहिए अगर दो जीरो है तो मामला अटक जाएगा फिर नहीं जाएगा फिर जाएगा दसमलों में जाएगा फिर थोड़ा मेनत ज्यादा करनी पड़ेगी इधर समझो तो ये क्या होगा 729 और इसको 1000 से मल्टिपल कर लो बच्चा तोड़ लो दो भाग में बांट दो बराबर बराबर फिर क्या करोगे आगे देखो समझते चलो 729 का पता है 9 होगा और 1000 कद्दास होगा दोनों में गुड़ा कर लो 90 हो जाएगा और जिनकी खोपड़ी काम नहीं कर रही कि ये 90 सही लिखा है गलत लिखा है न वो इसको कर लें का 90 को तीन बार गुड़ा कर लें गुड़ा करके थोड़ा अपना सिर पे हाथ रखके देख आरा बराबर कि नहीं इसको तीनों को जब तुम गुड़ा करोगे तो यहीं आएगा यह साथ सवांतिस और तीन थी सुनना आया कि समझ में आना सभी को आया ना समझ में आप काहे बाई किसी को परिसान खरर रहे हो जो खुश हो रहे हैं उनको खुश रहने तो ना था यह नहीं कुश रहो भाई तुम खुश रहो खुश रहो है ना यह हो गया ना समझ में है न सभी को हां लेकिन पागल हो जाओगे अब यह हो क्या रहा इतना देर से पुझे खुद नहीं समझ में आ रहा इसको बंद करो अब चलो कुछ बड़ा-बड़ा आगे बढ़ते हैं लेकर के हां जैसे कोई नंबर बताओ मैंने कुछ कुछ लिखे थे एक मिनट रुको अब यह छोटे छोटे नहीं होंगे अब बड़े में चलेंगे हम लोग कितने भी नए साथ ही हमारे जुड़े हैं जल्दी से इस कलास को लाइक कर दें और भाईया सभी अपने वर्टसप गुरूप में सेयर कर दो बाभू एक मिनट के सबी बच्चे जल्दी से फटाफट इस कलास को सेयर कर दो आपके पास दो मिनट का टाइम है महेंद्र सैनी ग्रूप डी की कलास देखो बच्चा जो पढ़ा रहे पहले इसको पढ़लो आप इस हम सब हो जाएगा डी सी सब चलो जल्दी करो फटाफट अगर कोई समस्या है तो बता दो बिल्पूल टेंशन मतले ना चलो जिकराना अच्छा कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना ओके ज्यादा उपर जा रहा है का यह चलो ठीक है ओके ठीक है ठीक है ओके सभी चाथी जल्दी से इस सेशन को लाइक करिया और सेर करिये मैं कैमरा थोड़ा सेट करता हूँ चूकि उधर साइड ज्यादा निकल रहा था चलो जाना नहीं कहीं भी जाना नहीं बिल्कुल टेंशन मतले न जिते एन्दर जी बिल्कुल मैं आ गया आ गया मैं आ गया आ गया चलो एक छोटा सा यह बताओ बात वो क्या है इधर साइड देखो देखो सभी देखो वह यह है कि बच्चा बारा का घं क्या होगा कल मैंने याद करवाया था न तुम्हें याद करवाया था न यह जुबान पर रहना चाहिए जैसे मैं पूछू तुरंद पलड़ तो फट से चलो कितना है अगर गुड़ा भाग किये तो मान लोग गए गए सेलेक्शन नहीं हुआ नही साथ होनी चाहिए क्योंकि टाइम बहुत कम है जिन्दगी में को बटल दीजी है ठीक है कि समझ गए ना चलो आगे बढ़ो चलो सभी बताओ जल्दी से सबसे पहले जबाब आया हरी ओम का हरी ओम जी बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे सुनीता कुमारी वा मतलब तो मैं आपका समझ बारा हूं लेकिन हमारे इस्टूडेंट इसने 60 टाइप के न वह हिंदी नहीं समझते हैं इंगलिस की बाद छोड़ो अब मैंने जो वर्ट बोला इसका मतलब यह नहीं समझ पाएंगे बस यहीं जानेंगे कुछ गलत बोला बस इससे आगे नहीं समझ पाएंगे ओम राम में घावल रामा देवी पिंटू राय नोट्स का पीडियाफ मिलेगा अभी सिंग चलो ठीक है यह वैसे ही है जैसे ऐसे समझ लो इनको कि बचवा क्या किया बड़ा हो गया पहले बाप क्या करते थे बापा खेत करके जोट के बाई हमारे पापा भी यही करते हैं बच्चे को पढ़ा पापा क्या कर रहे हैं रहे हैं तो पढ़ाय लिखाय हम वह चला गया है अई तो आगे क्या महसूस होगा चलो देखो इदर समझो इदर साइड में आप लोग तो भाई ऐसा रहे हैं अमेरिका वाला होगा वह जाझेगा मयथ है अरे बिर्टेन वाले सब पढ़ते हैं उन लोग पता है मयथ है यह पूछ रही क्या पढ़ा रहे हैं कि देखो इदर साइड में यह हो गया ना आप लोग इसका कर लोग है जो लोग इसका बता रहे थे ठीक है बान भी सथ होगा सही है इसका भी अच्छा एक बात बताओ इधर साइड में 24 का क्या होगा 24 का क्या होगा बताओ याद कियो ना आप सभी यद राम यदू अंकित कुमार जा रही कौन जा रहा भई जाओ नहीं देखो इधर समझो यह मैं आपको याद करवाया इसलिए पूछ रहा हूँ कल मैं लिखाया था इसका घं क्या होगा अरे इसे चोटा सा बता दूँ जो मुझे आता है तीन का घं यह याद होना चाहिए आप लोगों को अगर इमानदारी से पढ़ना चाहते हो तब इक ना पर दूम यादो आपका नाम तो मैं बहुत लेता हूं सोते जाकते उठते बढ़ते आप लेता रहता हूं लेकिन आप सुनते नहीं हूं तिकत तो यह हैं जैसे उनने हो ना तुम मुझे कितना याद करते हो कि नहीं कोई पुछा एकनी आतक तक तुमसे क्या बताते हो नाम आता भी भूल से नहीं आता अलग बात को इधर साइड में अब हम क्या करने वाले थे कुछ कुश्चन करने वाले थे बात बहुत सारी हो गई हाँ तो तायतिस पच्छत्तर अब इसका बीना उड़नखंड किया नहीं होगा देखिए समझे सबसे पहले कैसे करेंगे इसका अंसर कोई बताएगा मुझे क्या कोई इसका अंसर मुझे बताएगा कि इतना आएगा भई पोसिस कर लो एक बार को मुझे पता है अधिकतर लोग बता दिये अपनों में भी याद करते हैं अच्छी बाद सबसे पहले इसको देखो प्यारते नंबर को संख्या को देखो मुझे नहीं देखो यह है 3375 इसका लाश्ट अंक देख करके इसके हाव भाव से लग रहा कि यह बिसाम संख्या है अधिसी बात है यह क्या है विसंख्या है न आप इनलों को लाइक करवाईए शेयर करवाईए ठीक ठाक कर रहो बैट क्या करो कम से कम दुचार बार कमेंड लाइक करें सेयर करें आप यही करिए बस दूसरा कुछ मत करिए और यह सुनने वाले है नहीं कि देखो यह ठीक है कि समसंख्या है और क्या यह भाजी है कि अभाज इसको कैसे जानोगे सम्विशंख्या की तो हम लोग जानते हैं आदे हैं यार भाई। इस्टरब कर रहे हो बैटके लाइक हैं ऑर सेयर करें यह तुम ना हिंदी लिक रहो सुद्ध ना इंग्लिस कर रहो या तो इंग्लिस लिख्ट तुम छोटा बड़ा दीख रहे हो वर्ड लिख रहो इंगलिस वाला है कि देखो समझो इदर साइड में कुरिया है जो देखो इधार समझों है थीन एकम 3 3 एकम 3 3 दूरा चार तीन परचे पंदरह कि अब क्या करोगे आगे बोलो समझो खिर इसको 3 से काटेंगे 3 से यह कट जाएगा 3 तरीका 9 321 315 समझ में आ रहा ना सभी को समझ में आ रहा है आप मुझे यह बताओ किससे कटेगा 375 यह सही काटा हूं क्या मैंने 3 तरीका 9 यह हो गया 21321 315 ठीक है किससे कटेगा तुरेश मीना कलास देखो प्यार फे ठीक है कलास देखो प्यार से आप लोग अब फिर यह तीन से कटेगा तो तीन एककम तीन और यह तीन दुना से तीन पचे 15 अब दिखो आप सभी परचीत हो 125 से सभी जानते हो इसके बारे में न 125 का क्या होग बच्चा यह किससे कटेगा 5 से कटेगा 25 आएगा फिर से 5 से कटोगे और फिर से 5 से कटेगा अब मैं बहुत लंबा नहीं बताऊँगा चुकि टाइम ओवर हो गया आज की कलास का तो यह 3-3 का जोड़ा बनता है और एकठी 5 का जोड़ा बनेगा एकठी 3 का बनेगा तो फाइनल में 3 गुड़ा 5 मैं 60 कट में लिख दे रहा हूँ 15 इसका अंसर आएगा समझ गए ना जो एक लाइन बढ़ाना चाहते हैं वो उपर सभी गुड़नखंड को एक बार में लिख सकते हैं लेकिन देखो मैं आदत से मजबूर हूँ मुझे लिखना पड़ेगा क्योंकि बहुत से हमारे कमजोर इस्टूडेंट भी होते हैं यह काफी परिसान हो जाते हैं देखो ओं इस समझो मम खुछ नहले शोड़ रहा हूं पूरा लिख दे रहा हूं ली है यह तीन गुड़ा तीन और फिर यह पाँष्ट गुड़ा पांच गुड़ा पांच यह जोड़ा बना लो पांच परांच बराबर 15 है यह फाइनल आंसार हो गया मैंने सब कुछ लिख दिया इसमें कुछ नहीं छूटा है यहां तीन लिख लेना समझ में है न यह हो गया क्या यह हो गया क्यूब रूट क्यूब रूट मींस घन मूल तो साथियों दस बजे से आपकी DLA की कलास चलेगी जो भी छातर DLA यानि की BTC के थर्ड समेश्टर में हैं वो लोग आ जाएंगे रात के दस बजे से लाइब चलेगा उनके लिए पिसेश रूप से और याद रखेंगे कलास सब के लिए होगी जो पढ़ाया जाएगा बिल्कुल बेसिक होगा जो पढ़ाया जाएगा बिल्कुल बेसिक होगा समझ रहे हो ना सभी बच्चे जो पढ़ाया जाएगा बिल्कुल बेसिक होगा तो अगर आपको मैद सीखना है तो आप जरूर देखें समझ रहे हो रात दस बजे वाली कलास भी देखना अगर आपको मैद सीखना है तब जरूर देखना और सभी साथी चैनल को तुरन सब्सक्राइब करने बिल्कूल देर ना करें जिससे कि उनको अगली कलास मिल सके